मैं आज आपको बता दूं, आपको चार पांच चीज़ों का जरूर ध्यान रखना है। तो अगर आप भी food delivery में आने वाले हैं ना, तो भाई ये सावधान हो जाइए। food delivery की अब मैं आपको ऐसी अपडेट देने वाला हूँ। पैसा जो सैलरी बताया वो नहीं देगा, क्योंकि ज़्यादा ऐसा हो रहा है अभी food delivery में। उधर आपको 1500 सैलरी बताएगा, 1200 प्लस 300, इधर आने के बाद बोलेगा आपको 1200 सैलरी मिलेगा, 1000 प्लस 200। जो मेरे को सैलरी बताया वही सैलरी मिलना चाहिए। और एक और मैं आपको बता दूं ड्यूटी के बारे में, ड्यूटी कंपनी धीरे धीरे आपको बोलेगी आपको 3 रियाल मिलेगा एक डिलीवरी पे। अकामा बनता है, अकामा जब बन जाता है तो कंपनी उसमें क्या बोलते हैं कि आपको अकामे का पैसे देने पड़ेगा। तो अगर आप भी food delivery में आने वाले हैं ना, तो भाई ये सावधान हो जाइए। food delivery की अब मैं आपको ऐसी अपडेट देने वाला हूँ, क्योंकि food delivery में क्या है ना, बहुत ज़्यादा स्कैम चल रहा है, बहुत ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है। जब आप food delivery में काम में आते हैं ना, तो आपको इंडिया में एजेंट क्या बताता है, बोलता है भाई आपको बड़े सपने दिखाएगा, बोलेगा 1200 आपकी सैलरी है, 300 आपका food delivery है, खाना है, और फिर आपका 1500 सैलरी हो गया। फिर आपने 400 डिलीवरी पूरा किया, उसके बाद आपको 10 रियाल मिलेगा पर डिलीवरी का, 6 रियाल मिलेगा, 5 रियाल मिलेगा। तो इस तरह वो आपकी 1000-1200 रियाल आपका टिप कमीशन का जुड़वा देता है। आपको सैलरी दिखा देगा 2500 3000 रियाल, आप खुश हो जाएंगे, बोलेगा भाई मेरे को 1 लाख रुपए पड़ रहा है महीने का, बहुत अच्छा है, मैं तो जाता हूँ। पर आप कुछ गलतियाँ कर जाते हैं, कुछ चीज़ को ध्यान नहीं रखते, जिनसे आपको यहाँ आने के बाद पछतावा होता है, रोना होता है, फिर आप वापस नहीं जा पाते। उधर इंडिया से अपने पैसा लगा के आ जाते हो, इधर आके मजबूर हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। फिर आपको तो जब आप परेशान इधर उठाते हैं तो मजबूर हो जाते हैं। दोस्तों मैं आज आपको बता दूं, आपको 4-5 चीज़ों का जरूर ध्यान रखना है जब आप food delivery के काम में आ रहे हैं। दोस्तों आपको फिर उससे ये पूछना है कि भाई मेरे को कंपनी अकामा देगा, मेरे को रहना देगा, मेरे को बाइक देगा, मेरे को पेट्रोल देगा, मेरे को मोबाइल देगा या नहीं देगा, मेरे को रहना देगा या नहीं देगा, ये चीज़ें ज़रूर आपको पूछनी है। वो आपको बोलेगा हाँ सब कुछ देगा, बट आप उसको ये बात जरूर बोल देना, अगर मेरे को ये चीज़ें नहीं मिला जो मेरे टर्म कंडीशन मेरे एग्रीमेंट पे लिखा हुआ है। एक एग्रीमेंट बनता है जब वीज़ा स्टाम्प हो जाता है, उसके बाद एक एग्रीमेंट बनता है, उसमें आपका 2 साल का एग्रीमेंट लिखा रहेगा, आपका उसमें लिखा रहेगा कंपनी अकामा देगा, आपको रहना देगा, ट्रांसपोर्टेशन देगा आने जाने का, और आपको मेडिकल कार्ड देगा, बाइक देगा, आपको पेट्रोल देगा और मोबाइल देगा। ये चीज़ें लिखी रहती है। जो चीज़ें अगर उसमें नहीं लिखी हुई तो उसको ये बोल देना अगर भाई इसमें नहीं लिखा हुआ तो ये मेरे को नहीं मिलेगा। वो बोलेगा नहीं मिल जाएगा, उसकी बातों में नहीं आना, उसको बोलना भाई मेरे को लिखित में एग्रीमेंट पे ही चाहिए लिखा हुआ। आप वहाँ जाएंगे, वहाँ जाने के बाद आपको कंपनी बोलेगी भाई अकामे का पैसा आपको देना पड़ेगा। तो आपको बोलना है कि अकामा कंपनी का होता है, कहीं भी आप ट्राई कर लेना, किसी से पूछ लेना, कंपनी आपको अकामा बना के दे देती है, जो वहाँ का आईडी होती है वो कंपनी का ही होता है, कंपनी उसमें पे करती है पैसा। बहुत कंपनी यहाँ आने के बाद food delivery में क्या कर रही है, अकामे का पैसा भी बंदे से काट रही है। जब बंदा बेचारा इधर आ जाता है वो मजबूर हो जाता है, पैसा उधर लगा के आता है, ब्याज पर उठा के कैसे कैसे मजबूर बंदा इधर आता है। अच्छा खुशहाल तो अपने मुल्क में काम कर रहा है, वो जब यहाँ जाता है तो वो सोच लेता है चलो यार कोई बात नहीं, अकामे का पैसे कटवा दूँ धीरे धीरे।
फिर वो आपको बोलेगी आपका डिलीवरी, आपको 400 डिलीवरी के बाद आपका 10 रियाल मिलना था, आपको 10 नहीं मिलेगा, आपको 6 रियाल मिलेगा। बंदा क्या सोचता है, चलो यार 6 रियाल में कर लूँ। फिर कंपनी धीरे धीरे आपको बोलेगी आपको 3 रियाल मिलेगा एक डिलीवरी पे, 400 डिलीवरी टारगेट पूरा होने के बाद। तो फिर अब बंदा सोच लेता चलो कर लेता हूँ। तो ऐसा नहीं करना भाई, उसको बोल देना जो मेरे को इस पे एग्रीमेंट पे लिखा हुआ है, मेरे को 400 डिलीवरी के बाद जितना कमीशन लिखा हुआ है 6 रियाल 5 रियाल पर डिलीवरी, मेरे को यही मिलना चाहिए। अगर मेरे को ये नहीं मिलेगा भाई मैं वापस आ जाऊंगा, मेरे को सारा पैसा आपको वापस रिटर्न देना पड़ेगा। ये चीज़ें आपको ज़रूर पूछना है उससे। फिर आपको उससे एक बात और ज़रूर पूछना है कि भाई जो मेरा कंपनी 400 डिलीवरी टारगेट मेरा पूरा नहीं हुआ तो क्या मेरे को कंपनी पैसा काटेगा? तो वो बोलेगा नहीं काटेगा, पर नहीं, कंपनी यहाँ आने के बाद पैसा काटता है, क्योंकि जो भाई कंपनी आपको 400 डिलीवरी के बाद आपको एक्स्ट्रा पैसा दे रहा है 5 रियाल या 10 रियाल पर डिलीवरी, तो भाई अगर आप पूरा नहीं करेंगे टारगेट महीने में तो वो आपको फिर काटेगा भी। तो वो अगर आपको 6 रियाल पर डिलीवरी दे रहा है 400 डिलीवरी टारगेट पूरा होने के बाद, तो वो आपको आधा यानी कि 3 रियाल ज़रूर काटेगा। तो ये बातें आपको ज़रूर उससे पूछना है। टारगेट आपका पूरा नहीं होगा तो आपको ज़रूर काटेगा। वो इसलिए ही काटता है क्योंकि फिर आप मेहनत से काम नहीं करेंगे, सोचे कि चलो यार डिलीवरी हो रहा है हो रहा है, नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, अपना को 12 घंटे ड्यूटी करना है और उसके बाद अपना चले जाएंगे रूम पे। तो इसलिए वो टारगेट रखता है ताकि आप मेहनत से काम करें। ऑर्डर की बात बता दूं, ऑर्डर बहुत रहते हैं। जहाज, हंगर और टूयो, एक बराक है, एक बुलेट है, ये कई कंपनी ऐसे जिनमें ऑर्डर फुल है, आप बेधड़क हो जाइए, आपका टारगेट 450 का ही पूरा हो जाता है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टारगेट आपका आराम से पूरा हो जाएगा। पर आपको ये बातें जरूर ध्यान रखना है, उसको बोल देना कि भाई अकामा कंपनी देगा। मेडिकल कार्ड, जो इंश्योरेंस कार्ड होता है मेडिकल, जिसमें आपका अगर कोई चोट वगैरह लग गया, आपको हादसा हो गया, तो वो आपका इंश्योरेंस सब पे खर्चा सब कंपनी इंश्योरेंस देगा, आपको उसमें पैसा भी मिलेगा अगर आपके साथ कोई हादसा एक्सीडेंट हो गया। तो ये बातें उनको बोल देना एजेंट को ज़रूर। वो बोलेगा भाई बना देगा। यहाँ आने के बाद कंपनी क्या होती है कि मेडिकल इंश्योरेंस कार्ड नहीं बना के देता, बोल देता है कि कोई नहीं कुछ नहीं होगा। उसको बोलना कि भाई मेरे को मेडिकल कार्ड भी मिलना चाहिए, मेरे को अकाउंट मिलना चाहिए, ये चीज़ें ज़रूर याद से आप बात करना अपने एजेंट से। भाई देखो आप पैसा लगा के आ रहे हो, फ्री में नहीं आ रहे हो, उसको साफ बोलो, सीधा बोलना बिल्कुल खुल के कि भाई मेरे को ये चीज़ जो लिखा हुआ है मेरे को वही मिलना चाहिए, इससे अलग मेरे को मिलेगा या मेरे से इधर पैसा जो सैलरी बताया वो नहीं देगा। क्योंकि ज़्यादा ऐसा हो रहा है अभी food delivery में, उधर आपको 1500 सैलरी बताएगा, 1200 प्लस 300, इधर आने के बाद बोलेगा आपको 1200 सैलरी मिलेगा, 1000 प्लस 200। फिर बंदा मजबूर हो जाता है, सोचता है यार चलो कर लूँ, कुछ बंदे चले जाते हैं वापस। ये बातें आप उनको बोल देना, जो मेरे को सैलरी बताया वही सैलरी मिलना चाहिए।
और एक और मैं आपको बता दूं ड्यूटी के बारे में। ड्यूटी का प्रोसेस ऐसा रहता है दोस्तों, कुछ कंपनी तो 10 घंटे ड्यूटी लेता है, कुछ कंपनी 12 घंटे ड्यूटी लेता है। और ड्यूटी भी ऐसे होता है, वहाँ आपको 12 घंटे बता 10 घंटे बताएगा, यहाँ आने के बाद आपको 12 घंटे करवाएगा। कुछ कंपनी ने 10 बताया तो 10 ही करवाएगा। ये आपका नसीब है, आपको कौन सा कंपनी मिल रहा है। जहाज हंगर में अगर आप आ रहे हैं तो बेधड़क होकर आ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। बट उसको ये बोल देना एजेंट को कि भाई मेरे को जहाज और हंगर का काम जो बताया ना आपने, तो मेरे को वही कंपनी वहाँ मिलना चाहिए। ज़्यादा ऐसा होता है वहाँ आपको जहाज हंगर food delivery बताएगा, यहाँ आने के बाद आपको कोई और सी कंपनी दे देगा जिसमें आपको ऑर्डर भी पूरा नहीं होते। क्योंकि जैसे अपने मुल्क में जोमेटो है और पिज़्ज़ा हट है, बहुत सारी कंपनी है अपने मुल्क में भी, तो जिनके ऑर्डर ज़्यादा रहते हैं उसमें तो आपका काम पूरा हो जाता है। स्विगी हुआ, जोमेटो हुआ इंडिया में। और जो आपको अगर कोई और कंपनी में करेंगे उसमें आपको ऑर्डर नहीं आएंगे। ऐसे ही यहाँ पे है, जहाज हंगर जो है उसमें ऑर्डर फुल है, उससे नीचे जो कंपनी है उसमें टारगेट ही पूरा नहीं होता, बंद होगा। बेचारों की सैलरी 1200 है, टारगेट पूरा नहीं हुआ, उसमें सैलरी से में कट गया, पता चला उनको 700-800 रियाली मिला। तो ऐसा भी होता है। तो भाई आप उनको ज़रूर ये बातें ज़रूर ध्यान से पूछना और अपना एग्रीमेंट तभी साइन करना, सारी चीज़ें अपना समझ लेना, उसके बाद एग्रीमेंट साइन करना। एजेंट को पैसा भी देना आप शुरू में नहीं चाहो, उसको 10-5 हज़ार रुपये दो, जब आपका वीज़ा स्टाम्प हो जाए जब बोलो तब दूंगा भाई, वो भी 10-5 हज़ार रुपये। और उसके बाद जब वीज़ा आपका स्टाम्प हो जाए, फ्लाइट टिकट हो जाए, तब आप उसको पैसा दो पूरा अपना एग्रीमेंट पढ़ने के बाद। भाई ये चीज़ें आप ध्यान से समझ के आओ तब यहाँ पे आओ, वरना परेशान हो जाओगे। जब आप इधर आएंगे गूगल मैप की थोड़ी सी जानकारी लीजिए, उसके बाद आपको ट्रेनिंग इधर मिलता है, कोई बात नहीं, आपको दिक्कत नहीं होगा। बाइक आपको एक्सपर्ट चलानी आनी चाहिए भाई, ऐसा नहीं है आपको थोड़ी बहुत बाइक चलाना आता है, यहाँ आ गए food delivery में तो आपको दिक्कत होगा। गाड़ी तेज चलता है रोड पे, बाइक वाले को कुछ नहीं समझते इधर। तो इसलिए बाइक की सेफ्टी भाई आपको अपना आप रखनी है, बड़े अच्छी चलाते हो तभी आना food delivery में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो में बात अच्छी लगी हो, समझ में आया हो कुछ, तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना और वीडियो को शेयर करना, ताकि और भाई को पता चले और परेशानी उठाने से बच जाए। और हमारे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। कोई भी, भी बात आपको पूछनी हो तो कमेंट करिए। तब तक के लिए शुक्रिया।